तो आप सबको तो पता है अभी नवरातरी चल रहा है और बहुत जनका फास्टिंग या फिर बिना ब्राज लेजन का खाना खाते हैं तो इसी लिए आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हो नवरातरी स्पेशल थाली जो आप लोग घर पे बहुत एजीली बना सकते हैं 30 मिनिट के अंदर तो फिर चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बनाएंगे घी का पुलाओ पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आधा चमबच घी को गरम कर देंगे उसके बाद आड़ कर देंगे एक छोटा चमबच जीरा और 4-5 ब्लैक पेपर उसके बाद हम लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत ड्राइ फ्रूट्स अड़ करेंगे तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ थोड़ा सा कैश्यू, रेजिन्स और आलमंड्स को यह सारे चीज़ों को एक से दो मिनिट के लिए भून लेंगे उसके बाद मैं यहाँ पे बासमती चावल को करीब एक घंटा के लिए सोक करके रखी दी, चावल को आड़ कर देंगे उसके बाद आड़ कर देंगे नमक, स्वाद अनुसार, पानी आड़ करेंगे और यह सार पर दो विसल आ चुका है और कोकर को अभी हम लोग खोलेंगे फटा फट कोकर को नहीं खोलेंगे उसको अच्छे से थंडा होने के लिए रखेंगे उसके बाद ही खोलेंगे तो यहां पर आप लोग देख सकते हमारा जो चावल है वो एकदम पॉफिकली कुख हुआ है और सा आइड़् कर देंगे एक बड़ा चमल चींक शाथी साथ आड़् कर देंगे एक बड़ा चमल चीला यह दोनों को एक सेकंड के लिए हम लोग अच्छे से कुख कर लेंगे उसके बाद इसके अंदर आड कर देंगे तीन से चार बारीक कटावा हरी मिच और इसको भी एक से दो मिनिट के लिए कूप कर लेंगे तो ये आलो का रेसे पर बनाने के लिए यहाँ पर मैं बॉइल करके आलो को ऐसे क्यूप्स में कट कर दी हूँ ओवर कूप बलकुल भी नहीं करना है हम लोग आलो को तब तक पकाएंगे जब तक इसके उपर एक खलका सा ब्राउन कलर का लेयर ना आ जाए तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे और स्लो फ्रेम में कूप करेंगे पान से छे मिनिट के लिए तो उसके बाद अभी हम लोग यहाँ पर आड करेंगे एक छोटा चमच जीरा पाउडर नमक स्वाद अनुसार मूंग फली को हम लोग यहाँ पर रोस करके क्रश करके यूज कर रहे हैं यह सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कूप करेंगे एक से दो मिनिट के लिए तो यहाँ पर हमारा जो आलू है न ये एकदम रेडी हो चुका है उपर से आड कर देंगे बारी कटावा धनिया और इसको फिट से एक बार मिक्स कर लेंगे और हमारा जो फलहारी आलू है न ये एकदम रेडी हो चुका है तो अभी मैं आप लोग के साथ share करने वाली हूँ without onion garlic का साही पनिर की recipe और वो भी white gravy में तो gravy बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ मगज, काजू और almonds को सोग करके रखी हूँ आदा घंटा से उसको एक blender जार के अंदर transfer कर लेंगे थोड़ा सा पानी के साथ इसके बाद आड़ कर देंगे थोड़ा सा हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक और यह सारे चीजों को एक fine paste बना लेंगे तो यहाँ पे हमारा जो paste है एकदम ready हो चुका है इसको भी side में रख देंगे तो white gravy बनानी के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे add कर दूँगे थोड़ा सा तेल उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा लेंगे black paper, डालचीनी, उसके बाद ilaichi का जो बीज होता है वो और थोड़ा सा तेज पता, यह सारे चीजों को एक से दो सेकेंड के लिए cook कर लेंगे उसके बाद हम लोग जो paste prepare किये थे वो add कर देंगे और इसको रहलका सा stir कर लेंगे यह जो paste है यह नीचे चिपके का क्योंकि इसके अंदर हम लोग सिर्फ dry fruits का use किये हैं इसलिए हम लोग इसको एकदम slow flame में cook करेंगे तो अभी में यह मसालों के अंदर add कर दूँगी एक लास पानी और यह सारे चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे और इसको boil होने के लिए रख देंगे करीब 5-6 मिनिट के लिए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं boil आना start हो चुका है और हमारा जो पानी था वो भी सारे dry हो चुका है तो अभी में इसके अंदर add कर दूँगी एक cup दूद तो दूद को add करने से पहले हम लोग थोड़ा सा gravy ले लेंगे एक से दो बड़ा चमच और दूद के साथ अच्छे से mix कर लेंगे ऐसे करके अगर हम लोग दूद को add करेंगी gravy के अंदर तो दूद का फटने का chance बिलकुल भी नहीं होता और अगर हम लोग डिरेक्ली यूज करते हैं तो फिर दूद का फटने का chance होता है तो अभी में ये सारी चीजों को अच्छे से mix कर लोगी अच्छे से mix होने के बाद add कर देंगे नमक और फिट से और एक बार इसको mix कर लेंगे तो जैसे ही gravy के अंदर हलका सा boil आजाएगा add कर देंगे fresh paneer पनीर add करने के बाद हम लोग इसको ज़्यादा stir नहीं करेंगे बस हलके हाथों से इसको थोड़ा सा stir कर लेंगे अगर आप लोग ज़्यादा stir करते हैं तो फिर पनीर का टूटने का chance ज़्यादा रहता है उसके बाद add कर देंगे एक छोटा चमच कसूरी मेती और 4-5 मिनिट के लिए इसको boil होने के लिए रख देंगे तो यहाँ पे हमारा जो पनीर है वो एकदम ready हो चुका है उपर से add कर देंगे थोड़ा सा केसर और हमारा जो साही पनीर है without onion और garlic एकदम ready हो चुका है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा जो gravy है वो भी एकदम perfect है और paneer भी एकदम perfectly cooked हुआ है तो अभी मैं आप लोग के साथ share करने वाली हूँ एक बहुती easy dessert जो की है साबुदाना का खीर साबुदाना का खीर बनाने के लिए मैं यहाँ पे दूद बॉल होने के लिए रख दी हूँ और साबुदाना को overnight soak करके रखी थी तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं साबुदाना जो है वो अच्छे से full चुका है तो अभी हम लोग दूद को हलका सा stir कर लेंगे नहीं तो यह नीचे चिपक जाएगा जब दूद पे हलका सा boil आना स्टार्ट होगा add कर देंगे crush कियावा इलाईची और इसको एक बार अच्छे से stir कर लेंगे तो यहाँ पे हमारा जो दूद है वो काफी अच्छी तरीके से boil हो रहा है तो अभी मैं इसके अंदर add कर दूँगी तो पानी के साथ ही add कर देंगे क्योंकि जब यह boil होगा पानी जो जितना भी एक्स्ट्रा है वो सारा ड्राय हो जाएगा अच्छे से mix कर लेंगे और 4-5 मिनिट के लिए इसको cook करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा जो साबू दाना है वो फूलना स्टार्ट हो चुका है और दूद भी हलका सा गाढ़ा हो चुका है तो अभी मैं इसके अंदर आड कर दूँगी 4 बड़ा चम्मत सक्कर सक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज कर सकते हैं यह सारे चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे और उसके बाद आड कर देंगे थोड़ा सा chopped कियावा almonds तो यहाँ पे आप अपने फेबरेट दाना वड़ा का रेसिपी तो सबसे पहले मैं यहाँ पे तीन आलो को ग्रेट करके यूज कर रहे हूं इसके अंदर आड कर देंगे ओवन नाइट सोप कियावा साबू दाना इससे ना पानी हम लोग काफी अच्छे से निकाल देंगे उसके बाद ही यूज करेंगे उसके साथ आड कर देंगे रोस्ट कियावा और क्रश कियावा पीनट्स तो अभी मैं यह सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लोंगी हमें ज्यादा इसको प्रेस्ट नहीं करना है बस हलके हाथों से यह सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है तो सब कुछ अच्छे से mix करने के बाद last में add कर देंगे नमक, स्वाद, अनुसार और फिट से ये सारे चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे तो यहाँ पर हमारा वड़ा का mixture एकदम ready हो गया है तो फर चलिए जल्दी से इसको वड़ा का shape देंगे तो वड़ा का shape देने के लिए यहाँ पर हम लोग एक ball ले लेंगे डो से और इसको जैसे ठीकी हम लोग shape देते हैं वैसे ही exactly करेंगे उसके बाद मीच में एक छोटा सा hole create कर लेंगे और हो गया हमारा सागोदाना वड़ा एकदम ready तो फिर इसी तरह हमें बाकी वड़ा को भी prepare कर लेना है तो यहाँ पर हमारा दूसरा वड़ा भी एक दिन ready हो चुका है तो फिर चले जल्दे से इसको fry कर लेते हैं फ्राइ करने के लिए तेल के कडाई को अच्छे से गरम कर लेंगे और उसके बाद आट कर देंगे ये साबूदाना वड़ा को तो वड़ा को हम लोग golden brown होने तक फ्राइ करेंगे दोनों साइट से एक साइट होने के लिए कम से कम तीन से चार मिनिट का टाइम लग जाएग तो पूरी काफी जादा सिंपल रेसिपी है तो फिर चले इसका डो बना लेते हैं तो डो बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर दो बड़ा कप आटा ली हूँ थोड़ा सा नमक ली हूँ और एक बड़ा चमच का सुरी मेथी यूश कर रही हूँ आप चाहे तो अजव अभी हम लोग इसके अंदर आट कर देंगे पानी और इसका एक सौफट सा डो रेडी करेंगी और जब डो अच्छे से रेडी हो जाएगा उसको कम से कम हम लोग आधा घंटा के लिए रेस्ट के लिए रखतेंगी डो हमारा जितना टाइम रेस्ट होगा हमारा जो पूरी ब को यहां पर मैं सारा पूरियों को रोल आउट कर चुकी हूं तो फिर चलिए जल्द से इसको फ्राई कर लेते हैं तो यहां पर लोग देख सकते हमारा जो सारा पूरिया है ना वह पूरियों को फ्राइ कर लेंगे तो इसी के साथ आज का हमारा सारा थाली का रेसिपी एकदम कप्लीट हो चुका है तो फिर चलिए जल्दी से ये सारे चीजों को सफ करते हैं तो सबसे पहले यहां पे हम लोगा आगया है घी राइस जो कि बहुत जादा टेस्टी लग रहा है और इसी के साथ यहां पे हम रखे हैं सारा सबजी और खी तो फिर चलिए जल्दी से इसको प्रेट करते हैं तो सबसे पहले ये है फलारी वाला आलू इसके बाद हम लोग यहां पे सर्फ कर देंगे हमारा साही बनी विदाउट ओनिन गानिक जो कि काफी जादा टेस्टी है इसी के साथ हम सर्फ करेंगे यहां पे साबुदाना का खीर जो कि बहुत जादा टेस्टी है और बनाने के लिए काफी इजी है इसके बाद यहां पे हम लोग के पास पूरी और साबुदाना का वड़ा जो कि काफी टेस्टी है साथी साथ काफी जादा क्रिस्पी है और स्पेशल वाला थाली एकदम रेडी हो चुका है तो आप घर में बहुत एजीली कम सामान के साथ ये थाली को प्रिपार कर सकते हैं और काफी ज़्यादा एजी रेसिपी से So, hope you all like this video, do like, share, comment and subscribe to my channel and don't forget to click on the bell icon to get further notification Thank you for watching